अनुछे 370, 35A, Article 370 और 35A क्या कारण था? इस सरकार की पहचान है, हम समस्याओं के टालते भी नहीं हैं, और नहीं हम समस्याओं को पालते हैं, अब समस्याओं को टालने का भी वक्त नहीं है, जो काम पिछले 70 साल में नहीं हुआ, नहीं सरकार मनने के बाद, 70 दिन के भीतर भीतर, Article 370 और 35A को हटाने का काम, भारक की दोनों सदनों ने, राजसभाव और लोगसभा ने, दो तिहाई बहुमत से पारित कर दिया, इसका मतलब यह हुआ, कि हर किसी के दिल में एवात पड़ी थी, लेकिन प्रारंब कौन करे, आगे कौन आए, शाइद उसी का इंतजार था, और देश वासियों ने मुझे काम दिया, और मैं आपने जो काम दिया है, उसी को करने के लिए आया, मेरा अपना कुछ नहीं है। हमने जम्मू कश्पी री और नहसन की भी आगे भड़े, सतर साल हर किसे में कुछ न कुछ प्रयास किया, हर सरकारों ने कुई प्रयास किया, लेकिन इच्छित प्रणाम नहीं मिले और जब इच्छित प्रणाम नहीं मिले हैं तो नए सिरे से सोचने की नए सिरे से कदम बढ़ाने की आवशक्ता होती है और जम्मू किश्मीर और लब्दात के नागरिकों की आशा अकांशा पुरी हो ये हम सब का दाईत्व है उनके सपनों को नए पंख मिले ये हम सब की जिम्मवारी है और उसके लिए 130 करोड देश वाज़ियों ने इस जिम्मवारी को उठाना है और इस जिम्मवारी को पुरा करने के लिए जो भी रुकावटे सामने आई हैं उनको दूर करने का हमने प्रयास किया है पिछले 70 साल में इनी व्यवस्ताओं ने अलगावबाद को बल दिया है आतंगबाद को जन्म दिया है परिवारबाद को पोशा है और एक प्रकार से ब्रस्ताचार और भेद भाव की नीव को मजबूती देने का ही काम किया है और इसलिए वहां के महलाओं का अधिकार मिले वहां के मेरे दलीत भाईयो बहनो देश के दलीतों को जो अधिकार मिलता तो वहां नहीं मिलता था हमारे देश के जनजातिय समु – देश के जनजातिय समु को ट्राइवल्स को – जो अधिकार मिलते हैं वो उनको भी मिलने चाहिए वहां के हमारे कई ऐसे समाज, व्यवस्ता के लोड चाह्यमें गुजर हो बकरवाल हो, गद्दी हो, सिप्पी हो, बाल्टी हो एचे अनेज जन जाती हो उनको राजनीतिक अधिकार भी मिलने चाहिए उसे देने के दिशा में हम हैरान हो जाएंगे बहां के हमारे सभाई कर्मिकरी भाईयों भेनों के साथ कानूनी रोग लगा दी गई थी उनके सपनों को कुचल दिया गया था आज हमने उनको यह आज़ादी देने का काम किया है भारत विबाजन हुआ लाखो करोरो लोग विस्थापित होकर के आए उनका कोई गुणा नहीं था लेकिन जो जम्मु कश्मीर में आकर के बसे उनको मानवी अधिकार भी नहीं मिले जम्मु कश्मीर के हमां अंदर मेरे पहड़ी भाई बहन भी है और इसलिए उनकी भी चिंता करने की दिशान हम कदम उठाना चाहाएं